पांचसो एक पजल की इस यात्रा में प्रते दिन लॉजिकली एक पजल सॉल करते हुए हम यहां तक पहुँचे तो चलिए देखते हैं आज की पजल आज की पजल के दो भागे हैं दोनों भागों में आपको दिया जाएगा एक एक सम सम में कुछ लेटर्स होंगे कुछ होंगे de-seats करना क्या है de-seats से लेटर को replace करना है ताकि सम वैलीड हो जाए याद रखने वाली बात है हर लेटर के value अलग-अलग होंगे इसका हर्थ है एक value दो लेटर को آپ एसाइन नहीं कर सकते इस तरह की बहुत सारी पजल सम्सॉल कर चुके हैं बार बार कर रहे हैं क्योंकि इस तरह की पजल सॉल करने से numbers पर, arithmetical operations पर आपकी पखड बढ़ेगी और ये पखड aptitude के लिए absolutely essential है देखते हैं पहला sum sum है c d c d c divided by a b with a result of 5 d 0 d and remainder 0 logical steps देखते हैं पहला step a b into 5 equals to c 0 यहां से हमें value मिलता है a का a will be equal to 1 और b के 4 possible values है चारों number होंगे even b can be 2 or 4 or 6 or 8 next step a b into d equals to d c that is 12 into 3 equals to 36 यहां से हमें b का value confirm होता है b equals to 2 and d equals to 3 and c equals to 6 आप चाहें तो b और d के दूसरे values ट्राइ कर सकते हैं सारे values मिल गए a equals to 1, b equals to 2, c equals to 6 and d equals to 3 आप sum में values बठाएं और ट्राइ करें cross check करना आवश्यक है अब देखते हैं part 2 part 2 में sum है a, b, c, d, e, a divided by b, a with a result of b, h, 9, 9, a and remainder 0 logical steps देखते हैं b, a into 9 equals to b, b, a a का मुल्य हो जाएगा 5, b का मुल्य हो जाएगा 2 25 nines are 225 आगे बढ़े b, a into b equals to a, h 25 into 2 equals to 50, h का मुल्य मिला 0 next step b, c, d minus b, b, a equals to b, 3 that is 2, c, d minus 2, 2, 5 equals to 23 that is 248 minus 2, 2, 5 equals to 23 यहां से हमें 2 values मिलते हैं c equals to 4 and d equals to 8 last step देखें b, 3, e minus b, b, a equals to 1, b that is 23, e minus 2, 2, 5 equals to 12 यहां से हमें e का मुल्य मिलता है e is equal to 7 सारे values मिल गए a, 5, b, 2, c, 4, d, 8, e, 7 and h, 0 आप लेटर्स को रिप्लेस करें सम को क्रॉस चेक करें I am sure आप इस पजल को वीडियो रोक करके अपने से सॉल्व कर रहे होंगे by now इस तरह की पजल में आपकी एक्सपर्टीस डिवलप ओ गई होंगी इसी तरह विवित कुसलताओं का विकास करते हुए हम 501 पजल की सिरीज में आगे बढ़ेंगे अगली पजल में अवश्य मिलेंगे धनीवाद Thank you